यह एक छोटी सी क्रिया वर्ख और वर्ग मूल की है घन घन मूल की बात अभी हम बात में करेंगे सबसे पहले हम एक छोटी सी क्रिया करेंगे वर्ग और वर्ग मूल की जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं हमारे पास दो अलग अलग वृत हैं इस पर हमने लिखी हैं एक से लेकर और बीस तक की मूल संख्याएं और बाहर वाले व्रिद पर हमने लिखे हैं इन सब के वर्ग मान लीजे मुझे पांच का वर्ग निकालना है तो इस arrow को मैं पांच पे रखँँगा और नीचे वाले वृत को घुमा कर मैं पांच के वर्ग तक ले आँ इस प्रकार से हम बच्चों को वर्गों की प्रैक्टिस करवा सकते हैं इसी प्रकार माल लीजे कि मुझे चोदा का वर्ग ग्याद करना है तो हम इसको नीचे वाले वृत को घुमा कर जब चोदा का वर्ग आजाएगा वहां तक इस एरो को लिकराएंगे अग चोदा और चोदा का वर्ग है एक सो च्यानवे तो इस प्रकार यह बच्चों के लिए खेल खेल में वर्गों का अभ्यास करने का एक जरिया है इसी प्रकार इसका रिवर्स भी हम बच्चों को दे सकते हैं माल नीचे मैंने यह एरो दोसो पच्चिस पर फिक्स किया तो हम बच्चे से कह सकते हैं कि 225 वर्ग है इसका वर्ग मूल ग्याद करो तो बच्चा नीचे वाले वृत को घुमा कर इसका उत्तर यहाँ पर लेकर आएगा और जैसा कि आप देख रहे हैं कि 225 का वर्ग मूल है पंदर तो इस प्रकार से हम बच्चों को वर्ग और वर्ग मूल दोनों करियाओं का अभ्यास करा सकते हैं इसी प्रकार से हमारे पास एक और वृत है इस पर हमने इन बेज संक्याओं के एक से देकर 20 तक की सभी मूल संक्याओं के घन लिखेंगे फिर इसी प्रकार मैं एक संक्या लेता हूँ चार अपना एरो चार पर लगाता हूँ और बच्चे को कहता हूँ कि इसका घन निकारो तो बच्चा बाहर वाले व्रित को घुमा घुमा कर हमें चार का घन निकारना है तो चार का घन डूनकर और यहाँ पर लेकर आएगा ठीक है और यदि हम चाने इसको साथी साथी चार का वर्ग भी हम इसके साथ दोर सकते हैं तो अभी आप देख रहे हैं यह है चार चार का वर्ग है सोला और चार का घन है चौनसट इसी प्रकार से सोला का वर्ग मूल है चार और चौनसट का घन मूल है चार तो इस एक छोटे से गोल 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 मटोल अकरिती के दोरा हम बच्चों को वर्ग वर्ग मूल घन और घन मूल इनका अभ्यास करा सकते हैं कर दो आज है